प्रोटीन्स और विटिमिन्स भी होते हैं पहले हम यह जाच नहीं कर पाते हैं कि वो अंडे अच्छे हैं या फिर खराब और कई बार खराब अंडों का ही सेवन कर लेते हैं क्या आप जानते हैं कि खराब अंडों का सेवन करने से हमारी बॉड़ी पर कितने बुरे प्रभाव पड़ सकते हैं अगर नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं मैं आपकी दोस नायरा आज आपको परिचित कराऊंगी उन्हीं कुछ पैक्ट से जिनका जानना आपके लिए बहुत जरूरी है तो आएए बिना किसी देर के जानते हैं उनके बारे में नमबर वन है डायरिया ज्यादा बासी अंडे का सेवन करने से आपको डायरिया, दस्त या फिर कप्स के लक्षन हो सकते हैं ये लक्षन आपको 10 से 15 गंटों तक परिशान कर सकते हैं इसी लिए आपको इस उझाब देती हूँ कि अंडे खाने से पहले उसको जाज जरूरें कि कहीं वो खराब तो नहीं है नमबर टू है तवचा रोग ये आप बासी या फिर एक्सपारी केट के अंडे का सेवन करते हैं तो आपको तवचा रोग, खुझली, रैशिस या फिर अलर्जी हो सकती है नमबर ट्री है सेल्मनोसिस सेल्मनोसिस एक प्रकार का बैक्टीरिया होता है जो आपके शरीर को नुकसान पहुचाता है यदि आप बासी अंडे का सेवन करते हैं तो ऐसा हो सकता है कि आपके शरीर के अंदर सेल्मनोसिस नाबग बैक्टीरिया प्रवेश कर जाए नमबर 4 लिस्टोरियोसिस ये एक प्रकार का संक्रमण वाला बैक्टिरिया होता है जो हमारी शेरीर के अंदर प्रवेश करते ही संक्रमण को पैदा कर देता है इसलिए बासी या फिर एकस्पारी डेट के अंडे खाने से पहले एक बाल जरूर उन्हें चांच लें टिप नमबर 5 है से दर्व एकस्पारी डेट या फिर बासी अंडे का सेवन करने से ना ही सिर्फ हमारी सेहत बिगरती है बन की जोडों में दर्व, एठन, सर दर्व भी हो सकता है इसलिए हमेशा कहा जाता है कि आपको ताजे अंडे को सेवन करना चाहिए ताकि आपको बिमार अंडों का सेवन करने से आपकी सेहत खराब हो सकती है इसलिए अंडों का सेवन जाच परकर करना ही आपके लिए उचित है इन सारे टिप्स को आजमाईए और अपने व्यूस को हमारे साशेर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए और मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ